नमस्कार फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, कंप्यूटर के पिछली परीक्षाओं में पूछे हुए क्वेश्चंस की सीरीज़ हमने स्टार्ट कर रखी है। तो एक से तीस तक के क्वेश्चन पिछले पार्ट में कवर कर लिए थे और फ्रेंड्स अच्छे अच्छे एग्जाम्स के, हाई लेवल एग्जाम्स के क्वेश्चन इसमें कवर किए गए हैं। Hssc, C H S L, U P triple S C, ग्राम पंचायत ऑफिसर वगैरह के एग्जाम्स हैं काफ़ी सारे, S S C, C G L और फ्रेंड्स कई सारे एग्जाम से के क्वेश्चन, सी जी व्यापम छत्तीसगढ़ के एग्जाम के क्वेश्चन भी लिए गए हैं पटवारी के। तो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस हैं और ये सेकंड पार्ट रहेगा इसका। तो सेकंड पहला क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स, कंप्यूटर वायरस क्या है? तो कंप्यूटर वायरस क्या होता है? ऐसा कंप्यूटर प्रोग्राम होता है जो स्वयं की प्रतिलिपियां बना सके। और इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? Vital information resources under siege. प्रत्येक एग्जाम का नाम क्वेश्चन के आगे लिखा हुआ है। Group of four bits forms a, चार बिट्स मिलकर क्या बनाती हैं? एक निब्बल को। एक निब्बल बनता है चार बिट्स को मिलाकर, और आठ बिट को मिलाकर क्या बनता है? एक बाइट। तो ध्यान रखें, पहली प्रोग्रामिंग भाषा कौन सी है? सबसे पहले पुरानी भाषा, सबसे पहली भाषा कौन सी है? मैं पहले भी बता चुका हूँ। तो फोरट्रॉन के क्वेश्चंस काफ़ी सारे पूछे जा चुके हैं फ्रेंड्स एग्जाम्स में। फोरट्रॉन सबसे पहली भाषा है और ये वैज्ञानिक कार्यों में प्रयोग की जाती है, विज्ञान में। फुल फॉर्म होती है फॉर्मूला ट्रांसलेशन। और फ्रेंड्स बेसिक भी एक हाई लेवल लैंग्वेज है, नाम ही बेसिक है। सी, सी प्लस ये भी हाई लेवल लैंग्वेजेज हैं कंप्यूटर की, प्रोग्रामिंग भाषाएँ। और फ्रेंड्स मैंने कुल सोलह वीडियो अपलोड कर रखे हैं कंप्यूटर के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के, और ये दूसरी सीरीज़ है मेरी पिछली परीक्षाओं में पूछे हुए क्वेश्चंस की। इससे पहले की सीरीज़ कंप्यूटर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की थी, सोलह वीडियोज़ की, वो भी ज़रूर देख लें। वेब पेज, वेब पेजेज किसकी सहायता से बनाए जाते हैं? तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन एक और तरह से पूछा जा सकता है। इससे पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि वेबसाइट बनाने के लिए किस लैंग्वेज का किसका प्रयोग करते हैं। तो वेबसाइट बनाने में किसका प्रयोग करते हैं? एच टी एम एल का। ऑप्शन बी इसका राइट रहेगा। एच टी एम एल की फुल फॉर्म होती है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। इसकी सहायता से वेबसाइट बनाई जाती है, वेब पेजेस बनाए जाते हैं। क्वेश्चन को मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था, वेब में वेब पेजों और प्रोग्रामों के अनुरोध के लिए उन्हें पूरा करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो इसका आंसर है एच टी एम एल। तो एक ही क्वेश्चन को घुमा फिरा के एग्जाम्स में पूछा जा रहा है friends. Next question, I P address में कुल कितने बिट्स होते हैं? तो आईपी एड्रेस में कितने बिट्स होते हैं? बत्तीस बिट्स। बत्तीस बिट्स को मिलाकर कंप्यूटर में सबसे छोटी इकाई कौन सी है? बिट की होती है फ्रेंड्स, बिट। उसके बाद निबल होती है, उसके बाद बाइट होती है। तो आईपी एड्रेस यानी इंटरनेट प्रोटोकॉल, आईपी की फुल फॉर्म होती है इंटरनेट प्रोटोकॉल। तो इस एड्रेस में कुल बिट्स होती हैं बत्तीस।
किस ऑपरेटिंग सिस्टम में नोटपैड एक टेक्स्ट एडिटर के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम में नोटपैड को एक टेक्स्ट टेक्स्ट एडिटर के रूप में प्रयोग किया जाता है? इसका नाम है विंडोज़। विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम में इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट, इंटरनेट पर फाइल का संपूर्ण पता खाली स्थान होता है। तो संपूर्ण पता इंटरनेट पर फाइल का क्या होता है? URL, uniform resource locator. URL बता देता है फाइल का संपूर्ण एड्रेस इंटरनेट पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की कंप्यूटर फाइल को किस प्रकार नाम दिया जाता है? तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की जो कंप्यूटर की फाइल होती है उसको, उसके लास्ट में क्या लिखा मिलेगा आपको? डॉट एक्स एल एस। और इसके लास्ट में भी एक्स लिखा हो सकता है फ्रेंड्स, जैसे ये एम एस वर्ड की फ़ाइल का एक्सटेंशन नेम होता है, इसके लास्ट में भी एक्स लिखा हो सकता है, वो भी गलत नहीं होगा। ऑप्शंस देखकर आपको टिक लगाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आदित्य क्या है? ये एक भारतीय सुपर कंप्यूटर का नाम है फ्रेंड्स, आदित्य, याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लॉगरिथम की खोज किसने की थी? लॉगरिथम की खोज किसने की थी? ये मैथ में ही यूज की जाती है लॉगरिथम, जॉन नेपियर ने इसकी खोज की थी। तो पिछली परीक्षा में पूछे हुए कंप्यूटर के क्वेश्चन शामिल कर रहे हैं फ्रेंड्स हम। वन एक से तीस तक के क्वेश्चन पहले पार्ट में, इकतीस से साठ तक के क्वेश्चन सेकंड पार्ट में, ये सेकंड पार्ट चल रहा है इसका। निम्न में से कंप्यूटर नेटवर्क में क्या अद्वितीय नहीं होता है, क्या यूनिक नहीं होता है? तो कंप्यूटर नेटवर्क में आईपी एड्रेस यूनिक होता है, इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस यूनिक होता है, कंप्यूटर का नाम यूनिक होता है और वर्कबुक का नाम ये यूनिक नहीं होता। ऑप्शन सी इसमें राइट रहेगा। कंप्यूटर प्रणाली में सी डी रोम द्वारा क्या दर्शाया जाता है? तो क्या दर्शाया जाता है फ्रेंड्स? ऑप्टिकल डिस्क, ओडी को दर्शाया जाता है कंप्यूटर प्रणाली में सी डी रोम के द्वारा। सी डी रोम की फुल फॉर्म होती है compact disc read only memory, ये इसकी फुल फॉर्म होती है कंप्यूटर में सी डी रोम की। कंप्यूटर में कौन सा हार्डवेयर है? कौन हार्डवेयर कौन सा है फ्रेंड्स? सी डी रोम, ये एक हार्डवेयर है। इसकी फुल फॉर्म होती है compact disc read only memory. Hardware है फ्रेंड्स, ध्यान रखें, दो सभी दोनों के दोनों क्वेश्चन सी डी रोम से संबंधित एक साथ शामिल कर लिए हैं मैंने। नेक्स्ट देखते हैं, ये इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो ये फाइल एक्सटेंशन नेम है, एम एस वर्ड की फाइल का एक्सटेंशन नेम होता है डॉट डी ओ सी, ये सही है फ्रेंड्स। एम एस एक्सेल की फाइल का एक्सटेंशन नेम होता है डॉट एक्स एल एस, या लास्ट में एक्स भी लगा हो सकता है। तो फ्रेंड्स ये भी सही है, सेकंड भी, ए भी सही है, बी भी सही है। एम एस पेंट की फाइल का extension dot J P G होता है, ये भी सही है। लेकिन एम एस पावर पॉइंट ये गलत है फ्रेंड्स, ये सुमेलित नहीं है। एम एस पावर की फाइल, फाइल का एक्सटेंशन नेम होता है डॉट पी पी टी।
ये होता है फ़ाइल एक्सटेंशन नेम, ये गलत है। Next question, M S PowerPoint का फ़ाइल एक्सटेंशन नेम क्या है? ये आपकी नॉलेज के लिए मैंने शामिल कर लिया है, डॉट पी पी टी। निम्न में से क्या कंप्यूटर प्रणाली से संबंधित नहीं है? तो तीन तो कंप्यूटर प्रणाली से संबंधित हैं, लेकिन एक नहीं है। कौन सा नहीं है? E P F। E P F की फुल फॉर्म होती है एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड। पीपीपी यानी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन, ये कंप्यूटर से संबंधित है, एम एस पावर पॉइंट से संबंधित है। एफ टी पी की फुल फॉर्म होती है फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, ये भी कंप्यूटर से संबंधित है। यू आर एल की फुल फॉर्म होती है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। तो तीनों की तीनों ये कंप्यूटर से संबंधित हैं, लेकिन ई पी एफ ये आपका जो प्रोविडेंट फंड जो एम्प्लॉय हैं वो सभी जानते होंगे, उससे संबंधित हैं। जो भी सरकारी एम्प्लॉय, पुराने सरकारी एम्प्लॉय और प्राइवेट एम्प्लॉय, उनके लिए होता है ये। बैंक अलग से पीएफ कटता है उनकी पेमेंट से, जो बाद में मिलता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के बीच के कुछ एक क्वेश्चंस अवेलेबल नहीं है, वो अगले वीडियो में शामिल कर लिए जाएंगे, छियालीस से लेकर चौवन तक के। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। टेलीफोन नेटवर्क के तारों पर डाटा संचारण द्वारा इंटरनेट उपलब्ध के कराने के लिए कौन सी प्रौद्योगिकी इस्तेमाल किया जाता है? तो इस प्रौद्योगिकी का नाम है डीएसएल, यानी डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन, डीएसएल इसका नाम होता है। खालिस्तान शब्दों, अंकों, विराम चिन्हों इत्यादि का संग्रह है। तो क्या है फ्रेंड्स? स्ट्रिंग। स्ट्रिंग शब्दों, अंकों और विराम चिन्हों का संग्रह होता है। किसने पहला यांत्रिक कंप्यूटर बनाया है जो भविष्य के कंप्यूटर के लिए प्रतिकृति सिद्ध हुआ? तो किसने सबसे पहले यांत्रिक कंप्यूटर बनाया जिसकी जिसकी हेल्प से आज के कम, आज का कंप्यूटर युग यहाँ तक पहुँच सका है? इनका नाम है father of computer Charles Babbage. Charles Babbage किस देश के थे? कमेंट्स बॉक्स में लिखकर बताइए। आज का क्वेश्चन यही रहेगा आपसे। एक फाइल जिसमें अपेक्षित रूप से स्थायी डाटा रहता है उसका नाम क्या है? Master file. मास्टर फाइल में स्थायी डाटा रहता है। तो आज का क्वेश्चन रहेगा फ्रेंड्स आपसे कि बी पास्कल ने किसकी खोज की थी? कंप्यूटर की खोज की थी या कैलकुलेटर की या फिर कोई और मशीन की? कमेंट्स बॉक्स में लिखकर बताइए।